हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई इस्टेडी शीट चैनल दोस्तो आज में एथलेटिक्स फिल्ड इवेंट से जंपिंग इवेंट जिसके अंतर को हाई जॉंप लांग जॉंप ट्रिपल जॉंप पोल वाल यानि बास कूद इस चार इवेंट आते हैं इन्हीं इवेंट के बारे में डीटेल में बताऊंगी mcqs के साथ जो आपके एक्जांस में 100% पुछे जाते हैं और इंपोर्टेंट है तो दोस्तों यदि आफ फिजिकल एजुकेशन के किसी भी कंपर्टेटिव जांस का प्रिपरिशन syllabus के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो श्रिबश के कॉर्डिंग हैं एंड दोस्तों 100 से जादा वीडियो प्रिवियस यह mcqs कोस्टन के बनाए गये हैं एंड चेप्टर वाइज mcqs भी बनाए गये हैं सभी वीडियो ची तेक कर आपने नौलेज को बेहतर कर सकते हैं और अपने तयारी को तो हाई जंप में लेंडिंग एरिया की माँ पांच गुड़े तीन मीटर होती है नेश्ट है हाई जंप में क्रास बार का वजन कितना होता है तो क्रास बार जो होता है इसका वजन दो केजी का होता है हाई जंप में नेश्ट है high jump में landing area की उचाई कितनी होती है दोस्तों जहाँ पे आप गिरते हैं क्रास बार को पार करके वो जो गद्दा होता है उसके उचाई 60 cm होती है नेश्ट है क्रास बार की लंबाई कितनी होती है जो क्रास बार 2 kg का होता है जिसको हम पार करते है उसके लंबाई कितन कारमीटर होती है ठीक है नेसे दोस्तों जंप कितने प्रकार के होते हैं तो जंप दोस्तों इसमें पांच प्रकार के होते हैं ज्यादे से ज्यादे हाई जंप में ठीक है नेस्ट है पूरे अटायम्ट के बाद उची कूद में कम से कम कितनी उचाई बढ़ाई जाए शक्ती है तो दोस्तों पुरा अटेम्ट लेने के बाद यदि टाई आ गया फिर से कराने की जुरुत है तो उसमें हम उची कूद यानि हाई जंप में दो सेंटीमीटर उचाई बढ़ा सकते हैं यहीं पर आपका बास कुद यानि की पॉलवाल्ट कहता तो पांच सेंटीमीटर बढ़ा सकते हैं यह धियान में रखेगा हाई जंप में दो सेंटीमीटर पॉलवाल्ट में पांच सेंटीमीटर हम पुरे अटेम्ट के बाद बढ़ कितनी होती है तो 4 मिटर नेंचट हाइजब में क्रास बार के सीरे जिनका आकार चवकोर होता है उसके लंबाई वा चवडाई कितनी होती है तो जो क्रास बार होता है तो इसके लंबाई और चोड़ाई होती है 15-20 cm वह 2.9-3.8 cm नेश्टे दोस्तो हाई जंप में कितने प्रकार की तक्निकी यानि टेक्निक का प्रयूग किया जाता है तो इसमें 4-5 टेक्निक का प्रयूग किया जाता है जैसे कि हाई जंप में इसका में वीडियो बना चुकी ही कौन कौन टेक्निक होते हैं उस वीडियो को आप देख लेंगे तो सभी डाउट आपकी किलियर हो जाएंगे इसमें आपका हाई जंप में टेक्निक है सिजार सेली ठीक है वेस्टरन रूल इस्ट्रेडल रूल फासबरी फ्लॉप इन सभी सेलियों के बारे में डीटियल में बताएंगे हूँ हाई जंप के लिए कौन सी तक्निकवा प्रियों किया जाता है अर्षण है इस्टरन रूब रूल एन वेस्टरन रूल इस्टेडर रूल सेजार सेटाइल फासबरी किया जाता है उपर 있도록 इसमें रायट हो जा जाएगा जह से कि फासबरी फ्लॉप जो आधुमिक तक्निकी है जिसको आधनिक सैली बर्तमान समय में यही परियोग ज्यादतर किया जाता है जिसकी खुच दिख फासवरी ने किया था यह अमेरिका के एथलीट थे इन्होंने इसका प्रदर्शन उनीच सो और सट के उलम्पिक में की थी और इसमें दोस्तों तीरचार रौन होत रहे जिससे जंपर की पीठ कंधों से पहले क्रास बार को पार करती है नेक्स्ट है उची कूद बास कूद में यानि पोल वाल्ट में टाई है तू प्रथम दोनों नियम लगने की बावजूद भी टाई रहे तो इसका निवारर किस आधार पर किया जाएगा तो दोस्तों जब सभी अटेंट पुरा हो जाएंगे तो उसका निवारर जो है उची कूद के लिए दो सेंटीमिटर एंड बास कूद यानि पोल वाल्ट के लिए पांच सेंटीमिटर क्रास बार को ऊपर करके ट्रायल दिये जाएंगे ठीक है यह ध्यान में रखेगा नेश्ट है उची कूद वा बास कूद में टाई पड़ जाएं तो परड़ाम किसके द्वारा निकाला जाता है तो इसका परड़ाम निकाला जाता है लेटिस्ट लास्ट अटेंट अट टाई हाइट देन नोवा फेलियर नेश्ट है अगर हाई जंप के प्रतिभाग्यों की संख्या आठ से आठ या आठ से कम हो तो उनको मिल कितने ट्रायल दिये जाएंगे तो दोस्तो आठ या आठ से कम हो तो छे ट्रायल दिये जाएंगे आठ या आठ से जदा हो तो तीन ट्रायल दिये जाएंगे यह ध्यार में रखेगा यहां आठ से आठ या आठ से कम पुछा है तो छे ट्र डिये जाएंगे, next question है दोस्तो, hitch-kick नामक तक्नीक इस पर्दा में परियोग किया जाता है, तो hitch- kick तक्नीक जो का परियोग दोस्तो, blank jump यानि कि लंबी कूद में होता है, जैसे कि लंबी कूद में hang technique, hitch-kick training technique, जिसे cycling बिज़ भी कहते है, and cell method इस्टाइल ये तीन में विधी आती है टेकनिक आती है नेश्ट दोस्तों निवन में से कोल सी टकनिक long jump में प्रयोग की जाती है option है hang style phosphory flop straddle roll इन में से कोई नहीं तो दोस्तों इसे phosphory flop आपका है high jump का straddle roll भी high jump का टेकनिक है और यहाँ पे hang style जो है आपका long jump का टेकनिक है नेश्ट है cell style नमक टकनिक कि इस परधा में प्रयोग की जाती है तो मैं भी तुरंत बताई हूँ कि long jump में long jump में hang style, hiskick style cell style इतीन विधीया में नुरुप से है यहाँ पे cell style टकनिक कुछा है पे long jump right हो जाएगा नेश्ट है लंबी कूद में अगर time पड़ जाए तो निड़े किस आधार पर लिया जाएगा तो दुस्तो निड़े जो है next best performance के आधार पर लिया जाएगा नेश्ट है plastic sign indicator board का प्रयोग किस इस परधा में किया जाता है तो यह long jump में जादा किया जाता है next दोस्तो plastic sign indicator की चड़ाई वा उच्चाई कितनी होती है तो दोस्तो long jump में plastic sign indicator की जो चड़ाई होती है 10 cm एन उच्चाई साथ से 10 mm यान मिलिमेटर होता है next दो plastic sign indicator board का श्लाव कितने कोड पर होता है तो दोस्तो यह 45 अंस पर होता है बट अब इसका प्रियोग 90 अंस पर होने लगा है next question है long jump में runway की चड़ाई कितनी होती है इसमें runway की चड़ाई होती है 1.22 में 1.25 मिटर होता है and next है long jump में runway की लंबाई कितनी होती है तो दोस्तो लांग जम्प में रनवी की लंबाई 40 से 45 मिटर होता है ठीक है लांग जम्प, ट्रिपल जम्प एंड पोल वाल्ट इन तीनों में 40 से 45 मिटर जो आपका रनवे होता है वो होता है एंड हाई जम्प में 15 से 18 या 15 से 20 मिटर होता है रनवे next है दोस्तों कि long jump में landing area की चोड़ाई कितनी होती है जहां पे आप land करते हैं फिक है गिलते हैं वहाँ उस landing area की चोड़ाई होती है 2.75 से 3 मीटर and landing area की लमबाई जो है 9 मीटर होता है यानि नोग रेट 2.75 से 3 मीटर तक होता है नेश्ट दोस्तों लांग जंप में टेक आफ बोर्ड की चड़ाई कितनी होती है तो टेक आफ बोर्ड की चड़ाई जो है 20 सेंटीमीटर होता है कितना होता है 20 सेंटीमीटर उसकी टेक आफ बोर्ड की चड़ाई होता है नेश्ट दोस्तों लांग जंप में रनवे में खिलाडी ज्यादा से ज्यादा कितने मार्क लगा सकता है तो वो ज्यादा से ज्यादा दो मार्क लगा सकता है नेश्ट दोस्तों हाप, स्टेप, एंड जंप किस इस पधा से समंधित है तो दोस्तो हाफ इस्टेप एंड जम्प यह तिहरी कूद यानि ट्रिपल जम्प से रिलेटेड है ठीक है इसमें दोस्तो पैर बदल बदल के आपका जम्प किया जाता है नेश्ट है खिलाडी द्वारा टे का बोर्ड से जिस पैर से जम्प लिया गया हो और उसी एक पैर से लेंडिंग क्या कहलाती है तो जिस पैर से टेका बोर्ड से जम्प किया गया हो लिया गया हो और उसी एक पैसे लेंडिंग क्या कहलाती है तो यह कहलाती है हाप ठीक है हाप नेशन दूस्तों खिलाडी द्वारा हाप करते शमय प्लाटिंग लैग कौन सा कहलाएगा तो हाप करते शमय प्लाटिंग लैग कौन सा कहलाएगा तो जिस पैर को टेका बोर्ड से जम्प लिया गया हो उसी को हम कहेंगे प्लाटिंग लाएग ने शदर तो खिलाडी द्वारा हाप करते शमय एक पैर जमीन पर आता है उसे प्लाटिंग लाएग कहते है जो पेड जमी पहता है जंप लिया जाता है उसको हाब कहते है उसको उसे प्लाटिंग लैग कहेंगे अगर दूसरा जो हवा में रहता है उसे हम क्या कहेंगे तो उसको हम कहेंगे sleeping leg क्या कहेंगे sleeping leg तीक है नेश्ट है दोस्तों तीरी कूद में पूर्सों के लिए take up board landing छेतर में से कितनी दूर पर लगाया जाता है तो दोस्तों triple jump में पूर्सों के लिए take up board तीरे मीटर दूरी पर लगाया जाता है नेश्ट है तीरी कूद में महिलाओं के लिए take up board landing छेतर से कितनी दूरी पर लगाया जाता है तो दोस्तों 11 मीटर पर लगाया जाता है यारी कि पूर्सों के लिए triple jump में लेंडिंग खेतर से जो टेक आप बोर्ड की दूरी होती है 13 मीटर और महिलाग के लिए 11 मीटर इधियार में रखेगा नेश्ट दुस्तों बास कुछ कोस्टन है पॉल वाल्ट से पॉल वाल्ट के रनवे की लंबाई की इतनी होती है तो इसकी भी रनवे की लंबाई होती है 40 से 45 मीटर इसरे पॉल वाल्ट में क्रास बार को कंज कम कितना बढ़ाया सकता है 그러나 अब मैं तुर्फंट कुछ दीर पहले बताए हूं कि इससे 5 सेंटी मेटर बढ़ाया जा सकता है वही पे हाई जैंप पुछेंगा तो उसमें 2 सेंटी मिटर बढ़ाया सकता है अब वढ़ी पांच सेंटीमिटर क्रास बार को कम से कम बढ़ाया जार शकता है नेश्ठे पोल वाल्ट में क्रास बार की लंबाई कितनी होती है तो जो क्रास बार होता है इसकी लंबाई 4.5 मेटर होता है जब कि हाई जंप में 4 मेटर होता है नेश्ठे पोल वाल्ट में क्रास बार का वज 5 kg ठीक है है जबकि हाइज दो केजी का वन्री होता है और पॉल्वाल्ट में क्रासबार का जोगोजम होता है दो दोसोन लो दो पांच केजी होता है नेश्च दोस्तों प्लाटिंग बाक्ष नामक उपकरणों का परियोग किस इस पधहा में किया जाता है तो दोस्तो प्लोटिंग बॉक्स जो होता है वह पॉल्वाल्ट का क्रासबार हवा में अधितम कितना जूल शकता है तो यह 3cm जूल शकता है तो दोस्तो यह था इतलेटिक्स जंपिंग इवेंट से रिलेटेट कुछ कोस्टन जो आपके लिए इंपोर्टेंट थे दोस्तो इस related कुछ skills आप तयार कर लिजेगा कुछ सब्दावलिया तयार कर लिजेगा मैं कोशिस करूंगे कि उस related वीडियो बनाऊं बट दोस्तो आप अपने इस तरह से भी तयारे कीजिए और मेरे चैनल पर बने रहे हैं daily basis पर बहतरी तयारे के लिए and extra आप भी आप तयार कीजिए and दोस्तों वीडियो अब कैसा लlementsना मुझे में बताएज जो भी डाउट होंगे on माने कमेंजी में बताओं होंगे उसे भी बताएज़ दोस्तों यहारे भी टी जैरे या किजिए और दोस्तों फर्स बार विजिट कर रहा है था चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए बिल आइकों को प्रेस कर लिजिए जिसे न्य वीडियो को आपडेट आप तक पहुचता रहेगा तो मिलते हैं लेस्ट वीडियो में तब तक के लिए